Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज के इस कंप्लीट वीडियो में हम बात करने वाले हैं polytechnic 1st semester engineering drawing के बारे में, engineering drawing की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो आप सभी को हम थ्योरी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस बताएंगे और आपके ड्राइंग से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस बताएंगे और आप सभी को कुछ सुपर टिप्स भी बताऊंगा जो कि आपको engineering drawing के पेपर में आपको लगाना है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए, आप सभी के बहुत सारे हेल्प्स होने वाले हैं यहाँ से engineering drawing से लेकर, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को मैसेज आ रहा है और, और डायरेक्ट कमेंट भी आ रहा है कि engineering drawing में मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या करूँ, कैसे करूँ, कहीं थ्योरी आ रही है, कहीं पर ड्राइंग आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पर इसका कोई ऐसा तो नोट्स है नहीं कि जिससे आपका काम आसानी से हो जाए। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए, आप सभी के बहुत सारे मदद यहाँ से होने वाले हैं। क्योंकि हमने भी engineering drawing का पेपर जब दिया था तो उस समय हमको भी ऐसा लगता था कि ड्राइंग किसी तरीके से बस निकल जाए, मेरा किसी तरीके से 20 नंबर जो है पासिंग मार्क्स हो आ जाए और अपना काम हो जाएगा ख़त्म, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो है एग्जाम के पहले होती हैं, लेकिन अगर आपको कुछ और बेसिक आइडिया हो जाएगा तो उससे आपको थोड़ी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। लेकिन इसी क्रम में आप सभी को एक बात से अवगत कराना है कि अगर आप polytechnic 1st semester के स्टूडेंट्स हैं किसी भी ब्रांच के, तो आप सभी अभी भी 20 दिनों का मौका है, अपनी तैयारी को और भी अच्छे ढंग से कर सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, क्योंकि आपके नंबर जो है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ना तैयार होने की वजह से कम रह जाते हैं। तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का आइडिया लग जाएगा हमारे नोट्स के माध्यम से और अच्छी प्रिपरेशन आप सभी की हो जाएगी। और सभी सब्जेक्ट के नोट्स की जो प्राइस है वो 49 रुपीज़ है मात्र, यानी आपको 49 रुपीज़ में सभी सब्जेक्ट मिल जाएंगे। इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके आप आराम से नोट्स को प्राप्त कर सकते हो। तो फाइनली हम चलते हैं अपनी पीडीएफ के ऊपर, जहां पर हमने टेबल कंटेंट को ले रखा है। पहले तो टेबल कंटेंट में हम देखेंगे कि आपको कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं और कौन-कौन से चैप्टर नहीं पढ़ने हैं, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत तो यही हो जाती है कि आपको चैप्टर कौन-कौन से पढ़ने हैं और टॉपिक आ रहा है तो कौन सा आ रहा है। जैसा कि आपने पहला चैप्टर देख लिया ड्राइंग और उसके उपकरण। अभी इसी वीडियो में आपके पहले चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं उसको मैं बता दूंगा। इसके अलावा कोई और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नहीं बनेगा, आप सभी से मैं प्रॉमिस करता हूं। दूसरा है आपका अक्षरण यानी लेटरिंग, ठीक है। तो ये आप सभी अभी देखेंगे कि किस तरीके से आपको तैयार करना है, उसके बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। तीसरा है मापनी, ठीक है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहने वाला है। चौथा है बीमा और रूढ़ी प्रदर्शन, और पांचवा है आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन यानी जिसे आप गुटका कहते हैं। तो क्या गुटका के बारे में कोई सुपर ट्रिक है आपके पास? जी हाँ, आज के इस कंप्लीट वीडियो के माध्यम से हम आपके आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन के 18 नंबर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में ट्रिक बताने वाले हैं, तो ध्यान से देखिएगा।
और आपको क्या देखना है, projection of points and line, ठीक है। और आपको एक इसमें से सेलेक्ट कर लेना है, चाहे आपको प्लेन से सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, या प्रोजेक्शन ऑफ सॉलिड सेलेक्ट करना है, दोनों में से आपको एक सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो चलिए ये चीज़ें आप सभी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है चैप्टर्स के अंतर्गत आते हैं। ये जब आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन आएगा तो 18 नंबर में, प्रोजेक्शन ऑफ लाइन भी 14 नंबर में पूछ लिया जाता है, लेकिन प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट जो है वो 8 नंबर में पूछा जाता है। आपकी मापनी जो डायगोनल स्केल है वो 14 नंबर में और लेटर है 10 नंबर, ये सब फिक्स है, ठीक है। बीमा और रूढ़ी प्रदर्शन ये भी आपके 6-6 नंबर के क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, ठीक है। और Drawing और उपकरण के भी एक क्वेश्चन आपके 10 नंबर के आसपास बन सकते हैं। मैं आप सभी को बता दूं कि Drawing का कोई भी प्रॉपर पैटर्न नहीं है, कोई भी क्वेश्चन 18 नंबर का, कभी 12 नंबर का, इस तरीके से वो कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं आगे अपने कंटेंट के साथ, ठीक है। देखिए पहला हमारा जो क्वेश्चन बनेगा वो Drawing में प्रयोग होने वाले विभिन्न उपकरणों के नाम लिखिए, ये बनता है। इसको बताने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि आप सभी को टेलीग्राम चैनल अभी ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन ये करने का फ़ायदा है कि आप सभी को उन वीडियोस को मैं प्रोवाइड कर दूंगा जो वीडियोस के माध्यम से आप अपनी प्रैक्टिस को बहुत जानदार तरीके से कर सकते हैं। मतलब मैंने जहां से प्रैक्टिस किया था Engineering Drawing का, वही वीडियो आपको प्रोवाइड करूंगा, सिर्फ उतनी ही वीडियो प्रोवाइड करूंगा। मतलब वो पर्सनल मेरी वीडियो नहीं है, उस वीडियो का मैं लिंक दे दूंगा, ये कोई प्रमोशनल वगैरह कुछ नहीं है, ठीक है। आप सभी के लिए मैं बता दूं, सिर्फ मैं आप सभी की हेल्प करना चाहता हूं उन वीडियोस के माध्यम से। मुझे इस बात से कोई इशू नहीं है कि मैं किसी और की वीडियो आप सभी तक शेयर कर रहा हूं जिससे मुझे मेरे फेम पर कोई असर पड़ रहा है। आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी ढंग से होनी चाहिए, उन वीडियोज़ के माध्यम से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि जो भी मोस्ट पॉपुलर टीचर हैं, जो कि मोस्ट हेल्पफुल टीचर हैं, उनकी वीडियो से आप अच्छा सीख सकते हो, ठीक है। इवन मुझे भी Drawing की उतनी नॉलेज नहीं है, लेकिन हाँ क्वेश्चन वगैरह की प्रॉपर नॉलेज है, ठीक है। तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो के साथ ही उन जो भी वीडियोज़ हैं उनकी लिंक मैं सेंड करूंगा, उससे आपको मिल जाएगा आपको मदद। और जो भी थ्योरी पार्ट है, ठीक है, जो इस वीडियो में मैं थ्योरी पार्ट को कवर करा रहा हूँ, ठीक है, इसकी भी पीडीएफ को अभी टेलीग्राम पे आप सभी के साथ मैं सेंड करूंगा, क्योंकि यही थ्योरी पार्ट है, इससे ज़्यादा कोई भी थ्योरी पार्ट नहीं आएगा, सिर्फ आपका Drawing पार्ट आएगा इसके अलावा, ठीक है। तो आपको थ्योरी पार्ट यहाँ से देख लेना है और Drawing पार्ट देख लेना है। तो चलिए एक और इम्पॉर्टेंट बात इसी में बता देता हूँ। आप सभी कह रहे थे कि आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन को लेकर क्या है, क्योंकि ये आपका कंपलसरी सब्जेक्ट है, ठीक है, मतलब कंपलसरी टॉपिक है, ठीक है। इसको नहीं आप कर, अटेम्प्ट करेंगे तो आपकी कॉपी जो है वो जो भी सीट है वो चेक नहीं होगी, ये बात है ना। तो मैं आप सभी को बता दूं कि कुछ सालों से, यानी बीते छः सालों से जो मैंने एनालिसिस करा है, बीते छः सालों से हो क्या रहा है कि एक बार आपका आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन पूछा जाता है और एक बार नहीं पूछा जाता है, थ्योरी पूछी जाती है। इवन मैं जब 2021-22 का पेपर हो रहा था, जो कि 2022 में कंडक्ट हुआ, क्योंकि जो भी 21-22 का सत्र है वो अगले साल में ही हो जाता है, जैसे आपका जनवरी में हो रहा है तो 2024 में हो रहा है, लेकिन ये 23 का सत्र है, ठीक है। जो 2023-24 का सत्र है, जब मेरा पेपर हुआ था 2022 में, तो उसमें आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन नहीं पूछा गया था। अब आप खुद चेक कर लेना कि क्या लास्ट ईयर जो है आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन पूछा गया था या नहीं। और 2022 के पहले जब 20 और 21 का सत्र था तो उसमें आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन जो है वो पूछा गया था और हमारे टाइम नहीं पूछा गया था। तो आप इस चीज़ को बिल्कुल अच्छे तरीके से कंफर्म कर लेना कि क्या लास्ट ईयर पूछा गया था, ये मुझे कंफर्म है, लेकिन आपको मैं बता रहा हूँ कि आप प्रीवियस ईयर पेपर देख लेना। तो आपको ये जो तीन स्टेप बता रहा हूँ ना, इससे आपको आइडिया लग गया होगा कि इस बार उम्मीदें नहीं है कि आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन पूछा जाए। तो आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन ना आप सभी ज़्यादा प्रैक्टिस करके, अब मेरा ये कहना है कि ऐसा आप ना करें कि आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन को मेरे दम पर छोड़ दें कि आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन जो है वो नहीं आने वाला है। मैं ये ट्रिक यूज कर रहा हूँ आप सभी के साथ, क्योंकि इसमें आपका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का गेम है। अब ऐसा तो है नहीं कि मैं आपका पेपर बना रहा हूँ, है ना। तो लेकिन जो चांसेज रहते हैं वो आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की, बहुत ज़्यादा उस पर समय दिया, लेकिन वो चीज़ आई नहीं, तो इससे क्या होगा, थोड़ा सा गिल्टी फील हुआ। और यही बार अगर यह चीज़ रिपीट फिर से हो जाती है तो आप सभी को भी थोड़ा सा गिल्टी फील होगा। तो इतनी तो प्रैक्टिस कर लो कि आपको अटेम्प्ट करने में कोई दिक्कत ना आए। मेरे कहने का सिंपल सा ये मतलब है कि आप अटेम्प्ट उसको कर लो, उतना आपको जानकारी इकट्ठा कर लेना है, ठीक है, बेसिक रूल वगैरह पता कर लेना। बाकी आपको जो टाइम देना है वो आपको देना है कहाँ पर, प्रोजेक्शन आप प्लेन्स और सॉलिड एक सेलेक्ट करके किसी एक पर देना है, फिर डायगोनल स्केल पे आपको अच्छा देना है, लेटर राइटिंग में आप सभी को अच्छी तरीके से टाइम देना है, ठीक है। तो ये जो चार मैंने बता दिया, लेटर राइटिंग दस नंबर, चौदह नंबर स्केल चौबीस नंबर, और ये चौदह नंबर ये, ठीक है, चौबीस, उसके बाद चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस दस अड़तीस नंबर, और प्रोजेक्शन आप पॉइंट एंड लाइन ये आपका आठ नंबर, ठीक है। तो ये आपके जो चालीस बयालीस नंबर बन रहे हैं, इस पर आपको फोकस करना है। अगर वो आएगा तो अट्ठारह नंबर में आएगा और नहीं आएगा तो जो थ्योरी बता रहा हूँ वो आएगा। तो इतना टाइम देने के लिए आप सभी का धन्यवाद, कितना मेरी बातों को आपने सुना है और आई थिंक आपको समझ में भी आ गया होगा क्या मैं बताने की कोशिश कर रहा था। तो ड्राइंग में उपयोग होने वाले विभिन्न उपकरण कौन-कौन से हैं, ध्यान से देखिएगा कि ड्राइंग में प्रयोग होने वाले उपकरणों के बारे, बारे में ज्ञान होना आवश्यक, आवश्यक है। ये तो आपको सिंपल सा पता है, ठीक है। ये सुंदर और ठीक ड्राइंग बनाने के लिए है। तो इसमें आपको ड्राइंग बोर्ड, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, टी स्क्वायर रख लेना है और सेट स्क्वायर और मिनी ड्राफ्टर। ये आपका दूसरा तीसरा हो जाएगा, ये चौथा हो जाएगा, कुछ इस तरीके से रखना है। चौथा इंस्ट्रूमेंट बॉक्स हो गया, ठीक है, आपके एक प्रकार, ठीक है। फिर उसके बाद आपका लॉन्ग डिवाइडर, ठीक है, फिर उसके बाद 95 फाइव एम एम लॉन्ग डिवाइडर, और उसके बाद छोटे आकार की इंक पो प्रकार, ठीक है, और यहाँ पर याद कर लेना। उसके बाद आपका जो है लाइटनिंग बार हो गया, लिंकिंग पेन हो गया, क्रोकल पेन हो गया, लीड केस, ठीक है, ए स्मॉल स्क्रू ड्राइवर, प्रोटेक्टर, ठीक है, उसके साथ साथ आप pencil, rubber, drawing sheet, metric scale, ठीक है, उसके बाद ड्राइंग पिन और फ्रेंच कर्व, ठीक है, उसके बाद कोई डस्टर आपको ले लेना है। और एडिशनल बता रहा हूँ कि एक रुमाल रख लेना जिससे आपकी सीट गंदी ना हो। अगर सीट गंदी होती है तो वो थोड़ी सी भद्दी लगेगी और सही कहीं ना कहीं आपके एग्जाम के नंबर पर असर पड़ सकता है। तो आप एक रुमाल साफ सुथरी ले जाना जिससे अपने हाथ को पोंछना और दूसरी तरफ रुमाल के उसको ड्राइंग सीट से पोंछते रहना, ठीक है, इससे आपका बेनिफिट बहुत ज़्यादा होगा। फिर इंक का कोई लॉजिक नहीं, लेकिन आपको रखना पड़ेगा, और स्केच फाइल, तो ये सब आप याद कर लेना, पीडीएफ में टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा। ड्राइंग को बनाने हेतु क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए उसको भी देख लीजिएगा। आरेखन यानी ड्राइंग कार्य शुरू करने से पहले आपको जो भी है रुमाल वगैरह जो भी आप सभी के इक्विपमेंट्स हैं उनको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना चाहिए। जो भी इक्विपमेंट्स हैं उनको आपके सीट पर फैलाना नहीं चाहिए, ठीक है। पसीने आदि के लिए, ठीक है, कागज़ हाथ के नीचे रख लेना चाहिए। पेंसिल को दीवार से नुकीला नहीं करना चाहिए, हमेशा जो है आपको अच्छी तरीके से आपका जो शार्पनर है उससे करिए, ठीक है। और गुटके पर आपको रगड़ करके शार्प करना है, ठीक है। आरेखन कार्य करते समय पेंसिल को मुंह से, कानों से तथा बालों से स्पर्श नहीं करना चाहिए, तेल वेल जो है लग जाएगा, ठीक है। और आपका जो अक्षर लेखन में है, जो आपका लेटर राइटिंग है, ठीक है, उसमें स्याही इंक पॉट को आरेखन कागज़ के ऊपर नहीं रखना चाहिए जिससे वो कभी गिर जाए। ये सब एक्चुअल में होता नहीं, लेकिन ये चीज़ें आपको थ्योरेटिकल में तो याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। जो आपकी इंक है, ठीक है, चाक या सोख्ते का जो है प्रयोग नहीं करना चाहिए। अनावश्यक रेखाओं को ब्लेड से या हाथ से मिटाने की कोशिश नहीं करना चाहिए, सदैव रबड़ से मिटाना चाहिए। आरेख जो है टी स्क्वायर जो है तथा टी स्क्वायर की वर्किंग एज पर रगड़ इत्यादि से खरोच नहीं पड़ने देना चाहिए, ठीक है। ड्राइंग कार्य समाप्त होने के उपरांत, ठीक है, ड्राइंग कागज़ को तह बनाकर फोल्ड नहीं रखना चाहिए, ठीक है। वो खुद ही बताएंगे कि आपको किस तरीके से फोल्ड वगैरह करना है, क्योंकि आपका एक रूल होता है कि वो जो आपका नंबर है वो आगे शो करना चाहिए, तो खुद ही समझाएंगे, ठीक है। अब ये आपका जो चैप्टर है, कौन सा चैप्टर था मेरे प्यारे साथियों? ये चैप्टर है आपका डायमेंशन एंड कन्वेंशन रिप्रेजेंटेशन। यहाँ से ही थ्योरी का चैप्टर क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, यहीं से थ्योरी पूछी जाती है, तो उसी चैप्टर को मैंने उठा लिया है। और ये 2022 के सत्र में जब मैं पेपर दे रहा था तो ये पूरा क्वेश्चन पूछा गया था आपका छः नंबर में, ठीक है। तो आपको विभिन्न प्रकार की जो रेखाएं हैं उनको बताना है, ठीक है। One M M thick, zero point five M M thin, zero point three M M, zero point three M M thin, ठीक है। तो आपको इसको देख लेना है और आपको इसको एक बार प्रैक्टिस कर लेना है, आपके दिमाग में रहेगा कौन सी रेखा मोटी है, पतली है, बिंदुगत है, मध्य रेखा है, ठीक है।
अवरोध रेखा है, तरंग रेखा है, ठीक है, संलग्न रेखा है, तदैव रेखा है, सब आपको याद कर लेना है। मैंने आपको बता दिया, पीडीएफ टेलीग्राम पे मैं gyan with sachin वाले पे भेज दूंगा। अब कन्वेंशनल रिप्रेजेंटेशन में आपका एक आपका खट भुजाकार नट पूछ लेगा, ये आप सभी देख लीजिएगा, और डबल रिवेटेड चेन पूछ लेगा, ठीक है, ये आप देख लेना। इसका रिप्रेजेंटेशन है, यानी आपको इसका क्या बताना है, कन्वेंशन बताना है, ठीक है, यानी एक सिंबल कह सकते हैं इसको, एक सिंबल आपको बनाना है। और फिर भारत भारतीय मानक के अनुरूप जो है आपको कांच का यहाँ पर मानक अनुरूप देना है, ठीक है, सिंबल देना है। फिर मैट्रिक थ्रेड है और इंटरनल थ्रेड है, आपका प्रतिच्छेदन रेखा है, प्लग प्लगवेड है, ठीक है, तो इन सब का दिया हुआ है, आप सभी इसको ज़रूर प्रैक्टिस करेंगे। इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे भेजूंगा। और आपके एल्यूमिनियम है, open coil spring, single riveted lap joint, helical gear और एक्सटर्नल थ्रेड, ये आपको दिया हुआ है, आपकी इसकी सिंबल की प्रैक्टिस कर लेंगे। सीम बेल्ट, स्पेयर गियर, जस्ता, इसकी प्रैक्टिस आपको कर लेनी है, ठीक है। और आपको सीसा, सीम बेल्ट, बेवल गियर, दीर्घभंग रेखा, आंतरिक चूड़ियाँ, इन सब की प्रैक्टिस आपको देख करके कर लेनी है, सबकी पीडीएफ मिल जाएगी। प्लग तथा socket, buzzer, elbow, first angle projection और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया हमारे दिमाग में, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं लिख देता हूँ important. First and third angle projection, इसका पहला नंबर तो आपको सिंबल पूछ लेगा, ठीक है, इन दोनों का आपको सिंबल बता देना है। दूसरा इसके बीच में डिफरेंस पूछ लेना है, तो इसका पांच डिफरेंस जरूर तैयार कर लेना, कहीं से भी सर्च कर लोगे, गूगल कर लोगे, कहीं से भी इसको मिल जाएगा, तो ये जरूर याद कर लेना। और आपके एग्जामिनर वगैरह भी, ठीक है, एज ए किसी और सब्जेक्ट के वाइबा में भी पूछ लेते हैं, first angle projection and third angle projection, वैसे इसका वाइबा वगैरह नहीं होता है, ठीक है, ये आप सभी देख लीजिएगा। अब एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि थ्योरी से रिलेटेड है कि आपको पंचभुज, षष्ठभुज और अष्टभुज, इन तीनों को बनाने आना चाहिए डेफिनेटली, ठीक है। पंचभुज, षष्ठभुज और अष्टभुज, ये इतने इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि मैंने आप सभी को समझाने की कोशिश की। अब आता है बीमांकन तथा बीमन से आप क्या समझते हैं, ठीक है, इसको आपको बताना है। और बीमी अंकित करने की कौन कौन सी पद्धतियां, एक तो है अलाइंड मेथड, ठीक है, और दूसरा है आपका यूनिडायरेक्शनल मेथड। तो इन दोनों मेथड को याद कर लेना क्योंकि लास्ट ईयर भी, लास्ट ईयर के लास्ट ईयर भी पूछा गया है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है थ्योरी से रिलेटेड, ठीक है, तो इसको आप अच्छी तरीके से तैयार कर लेना, ठीक है। आज के इस वीडियो में सारी चीज़ों को मैं इंपॉर्टेंट डिस्कस कर दे रहा हूँ, और जो भी चीज़ें आपके थ्योरी Drawing से रिलेटेड हैं, यानी आपका डायगोनल स्केल और आपका लेटर लेटर राइटिंग हो गया, ठीक है, और उसके साथ साथ ही और क्या हो गया आपका orthographic projection, projection of plane, projection of line, projection of point, सबकी इंपॉर्टेंट वीडियो टेलीग्राम पे भेज दे रहा हूँ, ठीक है। और नोट्स के लिए आप सभी इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके अपने नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, nine three six nine zero four one nine two zero. तो मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all, take care.